रिवीजन टेस्ट में 9th सांइस में जो ऑब्जेक्टिव्स थे उनको हम समझकर हल करते हैं। जैसे कोशिका का पावर हाउस किसे कहते हैं? ऊर्जा घर। तो कोशिका का पावर हाउस तो हमें जानते हैं किसको कहते हैं, माइटोकॉन्ड्रिया को कहते हैं। तो कोशिका का पावर हाउस हो गया माइटोकॉन्ड्रिया, ठीक है ना। निम्नलिखित कहते हैं कौन सा रासायनिक परिवर्तन है? तो रासायनिक परिवर्तन देखिए, दूध से दही अगर बन गया तो ये क्या हो गया? रासायनिक परिवर्तन हो गया, है ना। अब कार्य करने की क्षमता को क्या कहते हैं? तो कार्य करने की क्षमता को ऊर्जा कहते हैं। और ध्यान रखिएगा कि कंफ्यूज मत होइएगा, यहाँ अगर कार्य करने की दर लिखा हो तो फिर ये शक्ति हो जाता, लेकिन यहाँ क्या लिखा है? कार्य करने की क्षमता, तो ये रहेगा ऊर्जा। त्वरण का एसआई पद्धति में मात्रक क्या है? तो त्वरण का जो मात्रक होता है वो मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर होता है। तो यहाँ प्रति के लिए पावर में माइनस टू लग गया है, तो मीटर पर सेकंड स्क्वायर ये आपका त्वरण का एसआई पद्धति में मात्रक है। यहाँ एसआई पद्धति लिखी है, इसलिए ध्यान रखिएगा कि ये यहाँ मीटर आपको लेना है। इसके बाद में आ, कौन सा रोग मच्छर द्वारा संचरित नहीं होता है? तो यहाँ निमोनिया आएगा। सोडियम का संकेत हम सबको पता है क्या होता है, एन ए, है ना, कैपिटल एन और स्मॉल ए लिखना। और द्वार कोशिकाएं किसमें होती हैं? स्टोमेटा या रंध्र में होती है। वेग परिवर्तन की दर को क्या कहते हैं? समय के साथ जो वेग में परिवर्तन होता है उसे त्वरण कहा जाता है। और बल का एसआई मात्रक न्यूटन है। अगर यहाँ सीजीएस पूछा होता तो हम डाइन लिखते। जल का क्वथनांक 100 डिग्री सेंटीग्रेड होता है, तो यहाँ लिख दीजिएगा। अब सही जोड़ी जब हम मिलाएं तो देखिए आप, मैं एक साथ मिला देता हूँ। न्यूटन गति के नियम दिए थे न्यूटन ने। कोशिका भित्ति का संबंध पादप कोशिका से है। प्रकाश संश्लेषण का संबंध हरित लवक से है। लोहे में जंग लगना कौन सा परिवर्तन है? रासायनिक परिवर्तन है। और कोशिका की खोज की रॉबर्ट हुक ने। यहाँ रक्त जो है छूट जाएगा क्योंकि रक्त से संबंधित यहाँ कुछ भी नहीं है। द्रव्य पदार्थ की वह अवस्था जिसमें उसके आकार और आयतन दोनों निश्चित होते हैं, वह अवस्था क्या है? ठोस अवस्था है। तो द्रव्य पदार्थ की वह अवस्था जिसमें आकार और आयतन दोनों निश्चित होते हैं मैटर में, तो यहाँ आप ठोस लिखेंगे। पांच अवस्थाएं हमें पता है होती, ठोस, द्रव, गैस, प्लाज्मा और बोस आइंस्टीन कंडेंसेट। तो यहाँ हम ठोस लिखेंगे। पौधों के किस ऊतक द्वारा जल और खनिज का संवहन होता है? तो हम लिखेंगे जाइलम। अब सदिश राशियां किसे कहते हैं? तो सदिश राशियां वो राशियां होती हैं, देखिए यहाँ मैंने इसको लिखा है, वे भौतिक राशियां जिनमें परिमाण और दिशा दोनों होते हैं सदिश है। जैसे विस्थापन है, वेग है, बल है, त्वरण है, ये सब कौन सी राशियां हैं? सदिश राशियां हैं। और संवेग क्या होता है? तो संवेग के देखिए मैंने यहाँ लिखा है, किसी वस्तु के द्रव्यमान और वेग के गुणनफल को संवेग कहते हैं। और संवेग होता है द्रव्यमान गुणा वेग, और ये एक सदिश राशि है। आप इसमें और थोड़ा ऐसा लिख सकते हैं, अदरवाइज इतना लिखना पर्याप्त है, किसी वस्तु के द्रव्यमान और वेग के गुणनफल को संवेग कहते हैं। अब प्रोटीन का संश्लेषण कोशिका में कहाँ होता है? तो प्रोटीन का संश्लेषण जो है वो राइबोसोम के अंदर, कोशिका के अंदर होता है।